हालेलुया। हम सुनेंगे परमेश्वर के वचन को। आज आप बैठेंगे परमेश्वर के प्रेजेंस में, आपका स्वागत है खुदावंद यीशु के प्रेजेंस में। जब गवाही मैं सुन रहा था, मुझे एक गवाही याद आया। अम, मैंने शायद कल, कलीसिया में एक बार शेयर भी किया होगा। मुझे एक गवाही याद आया, आप भी सुन रहे हैं गवाही, बहुत अच्छा गवाही है। एक बार एक Church में एक व्यक्ति आया, एक लेडी, एक लेडी आया, पास्टर से बोला, पास्टर जी मेरी अमेरिका में मेरी Husband बहुत परेशान करते हैं, दारू बेचता है, पीटता है, परेशान करता है, प्रार्थना करो ये मर जाए। पास्टर के पास आके क्या बोला, Husband मर जाए, कब बस खत्म हो, इसके इससे कोई काम का तो है ही नहीं है। पास्टर ने बोला यार ये तो प्रार्थना तो नहीं कर सकता, तू Church अटेंड कर, परमेश्वर तेरे Husband को बदल सकता है। तो उस औरत Church अटेंड करता रहा, अटेंड करता रहा, तो इसकी Husband दारू बेचता भी, दारू नहीं नशे बेचता था। तो और एक दिन पुलिस पकड़ लिया उसको नशे बेचते हुए, तो ये जेल में भर्ती हो गया उसका दस पंद्रह साल के लिए। तो Wife भाग के आके टेस्टिमनी दे दिया, thank you, मैंने मरने के लिए प्रार्थना किया था बट मरा नहीं, उसकी गाड़ी संपत्ति सब कुछ मैं एंजॉय कर सकता हूं, बट ये जेल में हो गया ये। तो पास्टर ने बोला अच्छी बात है, जैसे तू चाहता वैसे हो गया, जो भी है, बट वो चेंज हो जाए, जेल हो गया ना दस पंद्रह साल के लिए, ठीक है जी। तो ये औरत Church आता रहा, आता रहा, आता रहा, बट चार पांच महीने में इसने Church में कंप्लेंट ढूंढना शुरू कर दिया। क्रिसमस में ये नहीं है, दाल में मिट्टी नहीं है, मिट्टी में मट्टी नहीं है, कुछ ही ना कुछ तो कर्टन का कलर ठीक नहीं है, सब कुछ उसको बेकार रहा। छह सात महीने में Church छोड़ दिया इसने। कितने महीने में? क्योंकि उसको जो मिलना था मिल गया ना, तो चलाकी एक्टिवेट हो गया। दो ढाई साल उस Church उधर से दूसरी जगह चला गया, थोड़ा बड़ा हो गया, उन्होंने नए जगह लिया। तो एक बार प्रचार चल रहा था, पास्टर ने देखा पीछे बैठी है वो लेडी की, वो लेडी सेम, और दुखी उदास मन से बैठा हुआ है। तो लास्ट में आके मिला, पास्टर ने बोला यार ये तो बहुत टाइम के बाद तुझे मिल रहा, कैसे सब चीज? तो बोलते पास्टर जी परेशान हो, क्या हो गया? अमेरिका में एक रूल है, जेल जब, जब सौ लोगों की जेल है वो ओवर हो जाता है, तो जो पहले जिसका भर्ती हो गया उसको फ्री कर देता है, पंद्रह साल हो बीस साल हो। बोलते जेल ओवर क्राउड हो गया, मेरे Husband को बाहर हो गया, पंद्रह साल की सजाए तीन साल में बाहर हो गया जी ये। अगर आप चलाकी करोगे गवाही देने के बाद वो ओवर क्राउडिंग करवा सकता है। हम बहुत बार चलाक होती है गवाही छोटे मोटे, परमेश्वर ने बड़ी आशीष देना है, बड़ी अनुग्रह देना है, बट हम चलाकी दिखाता है। छोटे मोटे एक आध दवाई मिल गया, एक आध गवाही आ गया, हम तो ओवर स्मार्ट हो जाता है। हम सोचते चला, आप चला किससे करोगे? अपने हर गवाही आने के टाइम में ध्यान रखना, वो जेल ओवर क्राउड करवा सकता है।
मर गया जिसने के लिए प्रार्थना करते हो मर गया, उसको, उसको भी जिंदा खड़ा करवा कर सकता है, क्योंकि यीशु मसीह खुद जिंदा खड़ा हुआ ना। तो शत्रु आज छुप बैठे है, वो वापस आ सकता है। तो गवाही मिलने के टाइम थैंकफुल रहना परमेश्वर से। नहीं है ओवर, मैंने इस कलीसिया में भी देखा है बहुत सारे ओवर स्मार्ट लोगों को। जब आप, आप बहुत लोगों से डील करते हैं, आप गवाही आते हैं फिर बैठ जाते हैं, हमें पता है ओवर स्मार्टनेस शुरू हो गया है ना। पहले कोई चीज कुछ बोलता नहीं था, गवाही हो गया, दो चार साल हो गया, फिर सब चीज में ओपिनियन शुरू हो जाता है। तो हमें पता है ये तो ओवर स्मार्ट हो गया। ओवर स्मार्ट वालों को क्या करते हैं परमेश्वर, वो जेल फिर खोल देता है, बोले चल अब आ जा। क्योंकि फिर बीवी कभी कभार दो चार साल में भूल जाता है ना, जैसे कैसे ह-, मार खाते थे उसका पीठ में, वो अब, अब मसाज कर रहे हो, Husband की गाड़ी में ले जाके मसाज पार्लर में मसाज हो रहा है, पीठ में मारना बंद हो गया अभी, और फिर पीठ में मारना शुरू हो गया, फिर Church याद आ जाता है। तो चालाक मत बनना, बोलो पड़ोसी को चालाक मत बनना। बोला गवाही जो काम तेरे अंदर शुरू हो चुका है कंप्लीट हो जाए, क्योंकि कुछ नहीं है, आपको गवाही एक बहाना है परमेश्वर को, आपका जिंदगी चेंज करना है, आपके द्वारा बड़े-बड़े कार्य करने हैं परमेश्वर ने। जो गवाही देती है तो परमेश्वर बस बहाना है, वो हम किंडर जॉय देते हैं ना बच्चों को, चल तू बैठ। जो बच्चे स्कूल नहीं जाते शुरू शुरू में आप उनको क्या देते हैं? लॉलीपॉप देते हैं, चलते रहो ये लेके आते हैं। आप उनको लॉलीपॉप खाने के लिए या किंडर जॉय खाने के लिए स्कूल भेजते हो? वो पढ़े लिखे अच्छा हो जाए, है ना। परमेश्वर का भी टारगेट है, ये आपका गवाही प्रभु सब सेट करके आगे जाना है, तो आपको ये चीज ध्यान रखना। हालेलुया। मत्ती सुसमाचार अध्याय सात खोलेंगे। हमारे इस साल का थीम क्या है? Year of greater exploits in the Lord. जो परमेश्वर में है वो बड़े-बड़े कार्य करेंगे, जो परमेश्वर में है वो लोग बड़े-बड़े कार्य करेंगे। गुड न्यूज यही है, आप में से बहुत सारे लोगों की लाइफ में बड़े-बड़े कार्य होगा इस साल। बट सैड न्यूज यही है, आपकी बहुत सारे लोगों की जिंदगी में बड़े-बड़े कार्य नहीं होगा। हाँ, मैं कह रहा हूं, क्योंकि परमेश्वर ने क्या बोला, जो लोग मेरी में है वो बड़े कार्य करेंगे। आप परमेश्वर में हैं, प्रभु के कार्य में है, वो लोग करेंगे। हमें अच्छा लगता है, अ, हमारी, हमारी पड़ोस, हमारे आपकी दूर के रिश्तेदार का बेटे को गूगल में नौकरी लग गया, आप खुश होने से क्या होगा? मिठाई ज्यादा ज्यादा क्या मिलेंगे आपका घर पे? दिवाली के सीजन है तो जो कोई नहीं खाता वो कौन सी मिठाई होता है? सोन पापड़ी, वो उसकी डब्बा मिलेगा। सबसे कम वाला वो होता है ना हल्दीराम का, एक सौ साठ रुपये किलो है ना, जो कोई नहीं खाता, सोन पापड़ी सबसे बिकता है। ज्यादा फिर हो गया आपको मोतीचूर के लड्डू मिलेंगे, यही, उससे अलावा क्या होगा आपको खुश? इसीलिए अगर आप प्रभु में हैं आप खुश हो सकता है। आप प्रभु परमेश्वर में हैं, प्रभु में है, प्रभु का चीजों में है, परमेश्वर की इच्छा में है, तब खुश हो सकता है। नहीं है तो बड़े-बड़े कार्य नहीं होगा। हाँ, कोई बहन ताली बजा रहे वो हैप्पी है क्योंकि उसको पता है मेरी लाइफ में कहाँ होगा, क्योंकि मैं परमेश्वर की विल में है, इच्छा में। मैं आपको समझाऊंगा कैसे प्रभु की इच्छा में हो सकता है। मत्ती सुसमाचार अध्याय सात इक्कीस से लेकर अट्ठाईस तक।
मत्ती सुसमाचार अध्याय सात इक्कीस से लेकर अट्ठाईस तक।
जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है। उस दिन बहुत से लोग मुझसे कहेंगे, हे प्रभु हे प्रभु, क्या हमने तेरे नाम से भविष्यवाणी नहीं की और तेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से आश्चर्य कर्म नहीं किए? तब मैं उन, उनसे खुलकर कह दूंगा, मैंने तुमको कभी नहीं जाना, हे कुकर्म करने वालों, मेरे पास से चले जाओ। इसलिए जो कोई मेरी ये बातें सुनकर उन्हें मानता है, वह उस बुद्धिमान मनुष्य के, मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया, और मेंह बरसा और बाढ़ें आई और आंधियां चली और उस घर में टकराई, फिर भी वह नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी। परंतु जो कोई मेरी यह बातें सुनता है और उन पर नहीं चलता, वह उस निर्बुद्धि मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया, और मेंह बरसा और बाढ़ें आई और आंधियां चली और उस घर से टकराई और वह गिरकर सत्यानाश हो गया।
इस वचन से आपने समझना, अ, इस साल का थीम, मैं क्यों थीम की चीज समझा रहा हूं, क्योंकि थीम हमें last year favour and restoration हुआ आपकी लाइफ में ना, फेवर हुआ, रिस्टोर भी हुआ। इस साल ग्रेटर एक्सप्लॉइट्स, तो मैं चाहता हूं आपकी लाइफ में बिग टेस्टिमनीज आए, बड़े टेस्टिमनीज आए, बड़े काम हो। तभी मैं इस पूरी जनवरी में थीम से रिलेटेड आपको चीज समझाऊंगा कैसे आप बड़े काम कर सकते हैं। अ, इधर परमेश्वर ने बोला हर व्यक्ति प्रभु प्रभु Jesus Jesus बोलता है, कलीसिया में आता है, सब परमेश्वर के राज्य में एंटर नहीं होने वाला है। बट जो मेरी इच्छा के अकॉर्डिंगली चलेंगे, जो मेरी इच्छा के अकॉर्डिंगली कार्य करेंगे। दो व्यक्तियां, दो व्यक्ति के बारे में समझा रहे हैं इधर, है ना, दो व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं ना। एक ने कहां पे घर बनाया? चट्टान पे, दूसरों ने, और हम ये समझेंगे जिसने बढ़िया जगह मतलब चट्टान पे घर बनाया उसके घर तो सेफ हो गया, जो रेत वाला। बट मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, कोई व्यक्ति जो घर बनाना चाहता है रेत में, आम बंदा कोई बनाएगा? बताओ। उसने इतना बेवकूफ तो नहीं होता ना कोई भी। तो परमेश्वर समझाना क्या चाहते इधर, परमे जो चट्टान है विल ऑफ गॉड है, परमेश्वर का इच्छा है। जो चट्टान क्या है? प्रभु का इच्छा है। उसका मतलब जो परमेश्वर की इच्छा में जो काम करने वाला कुछ भी काम करेगा वो खड़ा होगा। जो प्रभु की इच्छा पे नहीं है उसके खिलाफ काम करने वाला, परमेश्वर का इच्छा नहीं है, वो क्या होगा? फेल हो जाएगा। जब परेशानी आएंगे, आंधी आएंगे। उसका मतलब जो चट्टान क्या है? विल ऑफ गॉड है, परमेश्वर की इच्छा है, प्रभु की इच्छा के अकॉर्डिंगली। जो इस साल का थीम है, those who know the Lord will do greater exploits, जो परमेश्वर में है, परमेश्वर की इच्छा के अकॉर्डिंगली जाते हैं। मैं एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूं। समझो दो क्रिश्चियन व्यक्ति, दो क्रिश्चियन व्यक्ति चार साल से हमारी कलीसिया में आ रहे हैं, डे वन से, तीन साढ़े तीन चार साल हो गए हमारी कलीसिया शुरू होते, और दोनों ने प्रार्थना किया परमेश्वर, एक इलेक्ट्रिकल दुकान में काम करते हैं, एक होटल की दुकान में काम करता है, होटल में कुक है। दोनों ने प्रार्थना किया, परमेश्वर आ, हमारे लिए रास्ता खोलो, रास्ता खोलो, रास्ता खोलो, हम हमारी इच्छा क्या है, हम तो काम कर रहे हैं बहुत साल से दुकानों में, बिजनेस खोलना चाहते हैं। तो एक ने प्रार्थना किया, उपवास में चला गया, तो परमेश्वर ने बोला ठीक है तू काम कर। तो उसने बोला मेरे पास पैसा नहीं है, फाइनेंस नहीं है। तो उसने प्रार्थना किया, परमेश्वर ने फाइनेंस अरेंज किया, उसको दुकान दिया। उसने समझो इलेक्ट्रिकल दुकान में काम करता, उसको रिपेयरिंग आता, उसने इलेक्ट्रिकल रिपेयरिंग का शॉप खोल दिया, रिपेयरिंग करना शुरू कर दिया, परमेश्वर फेवर दिया, तीन साल में उसकी व्यवसाय ग्रो हो गया। ठीक है, दूसरे ने देखा यार इसका तो व्यवसाय ग्रो हो गया, पहले साइकिल में आता, बाइक में आ रहा है, गाड़ी भी ले लिया इसने। तो उसने बिना परमेश्वर से पूछ के इच्छा कुछ नहीं समझा, और होटल में नौकरी करता था, उसने सोचा मैं भी होटल खोल देता हूं। उसने होटल खोल दिया, महंगा जगह में जब रेंट में जगह भी लेके, और दो चार लड़कों को भी रख लिया। छह महीने में Corona आ गया, दोनों का शॉप खोलने नहीं पाया छह महीने में। बट जो पहले वाला परमेश्वर की इच्छा में था उसका भी शॉप बंद हो गया समझो, बट उसने रिपेयरिंग में सस्टेन हो गया। फिर उसका काम घर पे मिलना शुरू हो गया, और रिपेयरिंग का काम दोबारा कर लिया, वो खड़ा हुआ, सस्टेन हुआ। और दूसरे वाले का तो कर्जे में भी आ गया, किराए में भी आ गया, और दूसरा बैठ गया परमेश्वर को गाली दे रहे। प्रभु की गलती है। पहले ने क्या किया, परमेश्वर की कहां घर बनाया उसने? चट्टान पे। आप दो पास्टर एग्जाम्पल देता हूं, मैं जानता हूं ऐसे लोगों को, दो पास्टर एक ही Church में एसोसिएट पास्टर्स है, एक उस परमेश्वर का दास के साथ सोलह सत्रह साल काम कर लिया, जाके प्रभु की अगुवाई हुआ, ठीक है अगला तेरे को जाके नई एक जगह में कार्य शुरू करना। उसने एक विलेज में जाके परमेश्वर का कार्य शुरू कर लिया, कलीसिया स्थापना हुआ, ऑर्फनेज स्थापना हुआ, परमेश्वर का कार्य करके बढ़ गया। दूसरे ने देख लिया भाई प्रभु का आवाज नहीं सुना, दूसरे ने देख लिया भाई Church शुरू कर दिया, पहले पास्टर, पास्टर का बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते थे, अब अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं। पास्टर की बीवी पहले दो सौ रुपए का सूट पहनता है, अब हजार का पहन रहा है। पास्टर पहले नकली वॉच पहनता है, अब ब्रांडेड पहन रहा है। जब आप पैसा है, बढ़ोतरी है, हम भी जाते हैं Church शुरू करते हैं, खोल दिया छह सात महीना। जब आप एक अनॉइंटेड मिनिस्ट्री जहां से निकलते, समझो इधर आग चल रहा है, ठीक है, क्या चल रहा है, और लकड़ी डाला हुआ है, एक लकड़ी मैंने निकाला कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम में क्या होगा इसमें, होगा ना कुछ टाइम के लिए। जब आप anointed ministry, anointed man of God, उधर से निकलते हुए छह महीना तो उछलता तो होता है, छह महीना साल भर, फिर वो कम हो जाता है, क्योंकि आग क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो उसको मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो आ, उस पास्टर के साथ था तो बहुत अच्छा है, बट जब अकेला काम शुरू कर दिया, पांच साल हो गए, दस साल हो गया, परेशानी में, कर्जों में, ट्रबल्स में, इश्यूज में, बिजली देने में पैसा नहीं है, Church भी नहीं है, लोग भी नहीं है, नाम के लिए पास्टर रह गया।
एक किसमें था? विल ऑफ गॉड में था। दूसरा किसमें था? वो अपनी विल में था। आप भी ये गलतियां कर सकते हैं। मैंने Church का एग्जाम्पल लिया, बिजनेस के एग्जाम्पल लिया। जो परमेश्वर में है वो बड़े कार्य करेंगे, जो प्रभु में नहीं है नहीं कर पाएंगे आप। मैंने इसलिए बोला कुछ लोगों के लिए गुड न्यूज है इस साल का थीम, कुछ लोगों के लिए है नहीं, क्योंकि आप परमेश्वर के विल में नहीं है। आपने क्वेश्चन पूछना, क्या मैं परमेश्वर के विल में हूं? आप कैसे ढूंढ सकते हो, वो भी मैं आज हेल्प करूंगा आपको। उस वर्स पढ़ेंगे 21, एक बार पढ़ेंगे 21, उसी का ही।
जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
जो विल में है, जो परमेश्वर के विल में है, वो ही काम कर सकते हैं। हमें, हमें, हमें से हर व्यक्ति बिजनेस खोलने के लिए बुलाया गया, कोई बिजनेस चलाने के लिए, कोई एम्प्लॉय होने के लिए। हर व्यक्ति पास्टर या हर व्यक्ति गिटारिस्ट या हर व्यक्ति किचन में, हर व्यक्ति हर काम के लिए नहीं बुलाया गया। हर, हम हर व्यक्ति सेवा करते, हम सब एक परमेश्वर का Jesus क्राइस्ट की कलीसिया, उसकी एक अंग है मैं, उसकी एक अंग है आप। जितना प्रीचिंग इंपॉर्टेंट है उतना इंपॉर्टेंट है बिजली के काम संभालने वाला भी। बिजली नहीं है तो क्या करोगे? बिजली नहीं तो क्या करोगे? खाना नहीं है तो क्या करोगे? और दरी बिछाने वाला नहीं है तो क्या करोगे? पुलपिट रखने वाला नहीं है तो क्या करोगे? हर व्यक्ति का रोल जब आप आइडेंटिफाई करोगे, आपकी रोल, आपकी विल हर जगह, तब आप सक्सेसफुल हो जाएंगे। तब आपके घर कैसे बनेंगे? उस चट्टान पे होंगे। नहीं है तो आप पूछते रहेंगे, पूछते रहेंगे, आपको लोग चढ़ाएंगे। अम, आपने दो चार गाने घर पे जूम, आजकल जूम मीटिंग चलता ना घर पे, तो घर पे या Church में आपने दो चार गाना किसी वर्शिप में गा लिया, सुन लिया, कोई आके आपको चढ़ा सकते हैं, यार तेरे को तो गॉस्पेल सिंगर बनना चाहिए, एल्बम रिलीज कर। हम तो चढ़ गया, हवा भर दिया मैं किसी ने, मैं, मैं, मैं बस मेरा गाना तो मतलब बस हो गया जी, बहुत बढ़िया। हमने जाके परमेश्वर का Church में हमारा एक जगह दिया था परमेश्वर ने वर्शिप करने का, उसकी आराधक था, वो रोल था, बट हमने तो बन गया, अब वो बनना शुरू कर दिया। हम तो सोचा आज यीशु बैंड बनेंगे। यीशु बैंड वाले को तो बुलाहट था, बुलाहट है, हाँ, उसका बुलाहट उसने आइडेंटिफाई कर लिया। बट आपका बुलाहट था Church में परमेश्वर का सेवा करना, और गॉस्पेल एल्बम रिलीज कर लिया, एल्बम का सीडी भी यूट्यूब भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, बस उधर ही पड़ा हुआ है अभी। बहुत बार आज गॉस्पेल सिंगर क्यों बनना चाहता है? क्योंकि उस बैंड, इस बैंड, ये बन का, वो इनका सोच के हम इसलिए गॉस्पेल सिंगर बनना चाहते हैं। पादरी क्यों बनना चाहता है? उसने भी कर लिया, इसे हम भी शुरू करते हैं। जूम मीटिंग में हमने अच्छा दो चार बार प्रचार कर लिया, कोई अंकल आके बोलता है बेटा तू बहुत बढ़िया प्रचार करता है, तू पास्टर हो सकता है। हमें बुलाहट नहीं है, बट हम प्रचार अच्छा कर सकते हैं। प्रचार तो कुछ भी नहीं है, जो Church का पादरी का काम का 10% है प्रचार, बाकी बहुत कुछ होता है।
विल ऑफ गॉड में है आप, परमेश्वर का इच्छा में है, नहीं है। मैं एक, अ, एक व्यक्ति को जानता हूँ, साउंड मीडिया में काम करता है वो लड़का, और 40 साल का है, तो बहुत अच्छा साउंड मिक्सिंग करता है, बहुत अच्छा एडिटिंग करता है, बहुत एक्सलेंट पर्सन। मैंने उससे एक बार बोला, भाई तू यार एफएम स्टेशन में नए नए मसीह था, मैं सोचा तू क्यों Church में नौकरी करता है, तू जाके क्यों नहीं एफएम स्टेशन में काम करता, एफएम का चल रहा था उस टाइम बढ़िया, क्यों नहीं तू जाके कोई फ्लेक्स प्रिंटिंग वाले के साथ बैठ के डिजाइन करता, तू क्यों, तू तेरा अच्छा बहुत टैलेंट है। तो उसने बोला, हरीश जब मैं 18-19 साल का था, मैं इस Church शुरू हो रहा था, आ, मैं प्रार्थना में था, एक दिन उपवास प्रार्थना चल रहा था, तो परमेश्वर के आत्मा से मैंने पूछा मेरी, मेरे लिए तेरा क्या प्लान है? तो बोला तू जो तेरा मैन ऑफ गॉड है, होल लाइफ उनकी सेवा कर, तेरा कॉलिंग क्या है, तू वो जहां तुझे फिट करेगा उसकी काम कर। आज 20 साल के बाद उसके पास गाड़ी है, आशीष है, अनुग्रह है, अपनी घर है, ब्लेसिंग्स है, बहुत कुछ है। उसकी कॉलिंग क्या था, उसका विल क्या था, परमेश्वर का उसके लिए इच्छा क्या था, उस मैन ऑफ गॉड के साथ मिलके सेवा कर, ये तेरी में ब्लेसिंग है। तू वो बनने की कोशिश मत कर, या तू एफएम में, एफएम में गया तो हो सकता फेल हो गया होता, डिजाइन में गया तो फेल हो गया होता। उसने विल ऑफ गॉड को आइडेंटिफाई कर लिया परमेश्वर का। जब विल ऑफ गॉड जो प्रभु में है, कौन बोलो पड़ोसी से, कौन करेंगे बड़ा काम? जो परमेश्वर में है वो करेंगे बड़ा काम। जो प्रभु में है, आप विल ऑफ गॉड में है, जो परमेश्वर में है। नहीं है तो हम बस साल एंड हो गया, बहुत सारे लोगों के रेसोल्यूशन तो अभी खत्म हो गया ना, 8 दिन में खत्म हो चुका है ना। जिम जाएंगे सोच ले, बोलते जब से मैंने सोचा जिम जाएंगे तब से बारिश हो रही जी, है ना। आप में बहुत सारे लोग सोचा नहीं कल से बस जाऊंगा जिम, पर दो, दू, दूसरे दिन से बारिश है।
Corona हो गया।
<laughs> फास्टिंग करूंगा, अ, बस ठंड के मौसम में पकोड़े जैसे बनता है, बस मेरे से हो नहीं पाता जी। हो गया फास्टिंग, 21 दिन के फास्टिंग। अब 21 नहीं 200 दिन, दिन का बोलेगा तो भी मैं फास्ट नहीं करूंगा। विल ऑफ गॉड कैसे, आप विल में है परमेश्वर का। मैं आज का कंफ्यूजन नहीं बढ़ा रहा हूं आपका, ये नहीं बोल रहा हूं आज आप जो जॉब रिजाइन करके प्रभु का सेवा में निकलो। कुछ लोग जॉब आपको रखा परमेश्वर ने जॉब में, आपको परमेश्वर, आप Church में प्रभु के काम करना शुरू करना हो सकता है आप फेल हो जाएंगे ऐसे। आपको परमेश्वर ने, आप सुनते होंगे 10% देना, कुछ लोगों को 10% के लिए नहीं, आपको 20, 30, 40 के लिए बुलाया गया। आप जानते हो आपको परमेश्वर ने बोला गया, हमें उस विधवा ने क्या दिया, पूरा दिया, तभी परमेश्वर खुश हुआ ना। आप में से कुछ लोगों को परमेश्वर फाइनेंशियल विल में आप जैसे देते रहोगे प्रभु के काम के लिए, आप तरक्की पाता रहोगे। आप सोचेंगे नहीं मैं बंद करूंगा और मेरे पास तो मैं इतनी महीने लाखों रुपए ऑफरिंग देता हूं, मैं क्यों नहीं जगह खरीद कर Church शुरू करें। आपके लिए पास जगह भी होगा, माइक भी होंगे, बेस्ट इनाग्रेशन भी हो सकता है। आप तो Church का इनाग्रेशन ताज विवांता में कर सकते हैं, अशोका होटल में कर सकते हैं, बट काम उससे नहीं होने वाला है। ये बुलाहट चाहिए आपको, ये विल ऑफ गॉड चाहिए। आपका सक्सेस हो सकता है उसी में ही है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं, बिजनेस करने वाले लोग, एक Church में बैठे हुए थे वो लोग, उधर उन्होंने सोचा हम, हम भी क्यों नहीं Church शुरू करें। उन्होंने अपनी बिजनेस के साथ उनके संडे उनके बिजनेस में, आ, मैं इशारों में इसलिए बोलता हूं क्योंकि मैं सोचता हूं जो हमारा Church का प्रचार नहीं सुनता बहुत सारे लोग सुनते हैं। मेरे को बाद में कंप्लेंट आता है, मेरा हमारा एग्जाम्पल क्यों लिया। मैं सोचता तुम लोग तुम्हारे Church को सुनो ना, हमारा क्यों सुन रहे हो। मैं तो फ्री में एग्जाम्पल ले रहा हूं, बट इसलिए मैं फ्री में भी नहीं ले पाता हूं। जो उन्होंने सोचा संडे हमारा बिजनेस में कोई नहीं आता, खोल देते Church. और Church में क्या होता है, हम लोग सोचते हैं, जब बिजनेस करने वाला सोचते हैं 10 से 5 बजे होता है, बट 24 घंटे फोन आता है, 24 घंटे काम के लिए लोग फोन करते हैं। इन्होंने बोल दिया नहीं जी, 1-2 साल के बाद बोल दिया, पास्टर के पास वापस आके बोल दिया हमारी बस की बात नहीं है जी, आप बस आप संभालो, पैसा है बहुत है, गाड़ियों में घूमते हैं। वो कॉलिंग होना चाहिए, कॉलिंग नहीं आप फेलियर हो जाओगे। टीचर का कॉलिंग है आप में, आप टीचिंग अच्छा करते हो, परमेश्वर ने बुलाहट दिया। हो सकता है आप जब टीच करोगे उसके द्वारा आप बहुत सारे बच्चों को प्रभु में लेके आ सकते हैं। हो सकता है मोरालिटी डाउन है, आपको प्रभु ने टीचर की नौकरी में इसलिए रखा क्योंकि आप जानते हैं आप अच्छे प्रिंसिपल्स उस बच्चों में इंप्लांट करोगे। हो सकता है जिस बच्चा आपके हाथों में टीचर्स, हो सकता है कल हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनोगे वो। आप परमेश्वर के बारे में बताया, आ, अब मदर तेरेसा का, जिन्होंने जो जानता है मदर तेरेसा चार, मिशनरीज ऑफ चैरिटीज, सरकार किसी ने पैसा बंद कर दिया, दूसरे बंदे ने बोल दिया मैं देता हूं पैसा, क्योंकि उन्होंने एंजॉय किया, उन, उन्होंने मिशनरीज ऑफ चैरिटी का ब्लेसिंग एंजॉय किया। तो हो सकता है आप बोलेंगे कल वो प्राइम मिनिस्टर होगा, हिंदुस्तान को डिजाइन, हिंदुस्तान को लीड करने वाला होगा, वो बोलेंगे मेरा टीचर ने प्रभु यीशु के बारे में समझाया, मुझे सपोर्ट करना है। हो सकता है वो टीचर के द्वारा आपका कॉलिंग था उस बच्चे को संभालना। जब आप विल ऑफ गॉड में होंगे, और विल ऑफ गॉड कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेंगे विल ऑफ गॉड? हम हो गया एक साल से आ रहे परमेश्वर में, अब तक बपतिस्मा नहीं लिया परमेश्वर का, विल ऑफ गॉड कहां से होंगे? अभी भी हम सोच रहे हैं, अभी हम सोच रहे हैं, 6 महीने इधर 6 महीने उधर, हमने अभी तक बपतिस्मा नहीं लिया। आपने गवाहियां सुन लिया, टेस्टिमनी सुन लिया, मेरे को आपको जॉर्ज पीटर प्रचार नहीं कर रहा, हरीश प्रचार कर रहा हूं, जो मैंने टेस्ट किया परमेश्वर का, अन्य जाति से आया। आप देखते हैं हर दूसरा तीसरा व्यक्ति कोई बाय बॉर्न, बॉर्न क्रिश्चियन नहीं है, बट उन्होंने दिन-, जिंदगी दे दिया परमेश्वर का। आप चाहते प्रभु मेरा विल ऑफ गॉड जो तेरा इच्छा मेरे लिए रिवील कर, परमेश्वर बोलेंगे तेरा इच्छा तू बेसिक एक चीज तो ओबे नहीं किया अभी तक, बपतिस्मा नहीं लिया, परमेश्वर के पीछे तो नहीं चला अभी तक, क्या विल ऑफ गॉड मैं क्या रिवील करूं, मैं क्या बताऊं तुझे।
आपको फर्स्ट क्या करना चाहिए? परमे बपतिस्मा लेके प्रभु यीशु को फॉलो करो, फिर पवित्रता में बने रहो। किसमें? हमें डेली शाम को चार बजे जैसे Church में से जाता है, आप चाहते हैं पासी Church चार बजे तक चले, क्यों? चार बजे से अच्छी लड़कियां वर्ल्ड स्ट्रीट में आना शुरू हो जाता है। बस दो बजे फिर घर जाके वापस आना पड़ेगा पांच नंबर या उधर, बस दो से चार बजे तक कुछ भी करके निपटाए, चार बजे से अच्छी अच्छी लड़की आना शुरू हो जाता है। चार से लेके आठ बजे तक वर्ल्ड स्ट्रीट में अच्छी डेस्टिनेशन हो गया ना। बस अपनी आंख सुबह यीशु मसीह के बारे में प्रचार, शाम को अपने नाइन सुख भी ले लिया मैंने, कोई पट गया तो पट गया। मैंने एक बार मेरे एक दोस्त से पूछा तो बड़ी गाड़ी क्यों ले रहे हैं? बोलते बड़ी गाड़ी में अच्छी घर की लड़कियां पटता है, गाड़ी क्यों लेते हैं? और उसकी जब से उसने गाड़ी लिया डेली गाड़ी ठुकता था, एक्सीडेंट के ऊपर एक्सीडेंट के ऊपर एक्सीडेंट के ऊपर। मेरे को जब तक ये प्रचार में तब तक नहीं पता होता था, अब मुझे समझ आ गया क्यों इंटेंशन ही गलत होता तो क्या होता है। बड़ी गाड़ी क्यों चाहिए? विल ऑफ गॉड नहीं है। कभी कभार विल ऑफ गॉड हमें बाइक में ठीक है, जब तक हम उसके लिए संभालने के लिए ठीक नहीं होता। पवित्रता में होगा। आपको फर्स्ट क्या करना चाहिए? Jesus क्राइस्ट को अपने पर-, परमेश्वर के रूप में स्वीकार करना चाहिए, फिर पवित्रता को मेंटेन करना चाहिए अपनी लाइफ में। किस चीज को? होलीनेस को मेंटेन करना। आदमी का अलग, लड़कियों का अलग। आपको होलीनेस मेंटेन करना ही पड़ेगा, तब परमेश्वर। फिर प्रभु के साथ अकेला टाइम स्पेंड करते हो आप, अकेला टाइम स्पेंड करना है परमेश्वर के साथ। बहुत लोग परमेश्वर के बारे में बोल, मैंने सुना प्रभु बात नहीं करता जी। मैं कह रहा हूं सबसे झूठ है ये, सबसे टॉकेटिव है गॉड। आप बै-, आपका कुछ दोस्त है ना, उनके साथ गाड़ी में बैठेगा तो पांच मिनट में क्या करते हैं वो लोग शुरू करते हैं ना। आप परमेश्वर के साथ बैठ के देखना, पांच दस मिनट मोबाइल ऑफ करके टीवी शीवी लोगों से वो बात करना शुरू करता है, और बहुत टॉकेटिव है। आप लिख, आप एक पढ़ के मेडिटेट करते हैं एक वर्ड से, और पढ़े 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 आपको बात समझा के आपको कहां कहां ले जाते हैं, बताते हैं। पवित्र आत्मा is a very talkative God. आपको विल बताते हैं, इच्छा बताते हैं, आपसे प्यार करते हैं, आपके लिए चीज शेयर करते हैं। परमेश्वर आपसे अपना विल बता देगा, हाँ जी, शेयर कर देगा अपनी। आप इच्छा चाह, परमेश्वर तू मेरी लाइफ से चाहता क्या है? और आप आज मैं ये भी चाहता हूं, आप जो कार्य कर रहे हैं रिजाइन करने मत जाना। परमेश्वर से बैठो, प्रभु मैं और एक्सेलेंट सर्व करना चाहता हूं, मैं और एक्सेलेंट सर्व करना चाहता हूं। परमेश्वर रास्तों को खोलता है आपके लिए। आप विल ऑफ गॉड में, जब परमेश्वर का बुलाहट मेरे लिए आया, जब मैं एक Church में बैठा हुआ था, और आपको प्रभु कुछ भी आपसे डीप लेवल में करने के पहले आपसे प्रेयर की आत्मा देता। किस चीज की आत्मा? आप पागलों जैसे प्रे करना शुरू करते हैं, आपको कुछ भी नहीं, प्रेयर प्रेयर प्रेयर। मैंने प्रेयर करने, प्रेयर के आत्मा शुरू हुआ, मेरे को परमेश्वर ने बोला तेरे को मैं काम के लिए इस्तेमाल करूंगा। मैंने बोला रिवील करो मुझे। बोलते बस मैंने इस टाइम क्या करना है, बोलते तेरा Church में जो प्रेयर टीम है उसमें जाके ज्वाइन करो। मैंने देखा ठीक है प्रेयर टीम में जाएंगे। कौन है? आठ आंटियां थे, बुढ़ी आंटियां।
मैंने बोला ठीक है, लेडीज लेडीज है, लड़का जाके क्या करेगा। और बट उधर 4 से 6 बजे हर, हर शनिवार 4 से लेकर 6 बजे तक प्रेयर होता था। मैं जाके बैठ के प्रार्थना किया। बट जब उधर ही मैंने पहला माइक पकड़ा, उधर ही मेरा डर भी थोड़ा दूर होना शुरू हुआ और लोगों के बीच में प्रार्थना करने का भी डर हट गया। 4 आंटी है तो है, 4-8 आंटी में तो 4 आते नहीं थे, 4 आराम से आएंगे, पता नहीं इनको समझ आ रहा नहीं आ रहा। उधर से शुरुआत हो गए, फिर आगे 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 परमेश्वर अनफोल्ड करता है। जैसे पर्दा हटता ना, एक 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 पर्दा हटाता है। जब आप विल ऑफ गॉड में है, परमेश्वर कार्य करेगा। विल ऑफ गॉड में नहीं है तो आप फेल हो जाएंगे। विल ऑफ गॉड में आपको किस में होना चाहिए? परमेश्वर का विल ऑफ गॉड में होना चाहिए, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। जब मैं ऑब्जर्व कर रहा था इस Church की जब से जन्म से लेके, हम विल ऑफ गॉड में, तभी तो हम खड़ा हुआ। मेरे एक मित्र है, उसने बोला, आ, तुम्हारी जैसे तुम लोग Church के काम शुरू हो गया, बहुत लोग जो पुराने Church के ग्रुप की एक्सपेक्टेशन था तो 1.5 साल में फटके वापस आएंगे, तो आएंगे बैठेंगे। मेरे स्पिरिचुअल फादर भी बोलता है, आ, वो ज-, उनकी जब कार्य शुरू हुआ था बहुत सारे लोगों में था नया नया छोरा है, चले कुछ दिन के बाद खराब होना है, खत्म होना है। बट जो विल ऑफ गॉड में होता है परमेश्वर उसको बचा के रखता है, बना के रखता है, उसको खराब होने नहीं देगा, उसको चारों तरफ से बचाएगा। आप विल ऑफ गॉड में आप प्रोविजन देखेगा। मैं बोलता हूं if it is his will he will pay the bill. आपको बुलाया, आप विल ऑफ गॉड में परमेश्वर लिखा हुआ है, आपको बुलाया, वो आपको जस्टिफाई करेगा, आपको खड़ा भी करेगा। आपको व्यवसाय के लिए भेजा, आपको ऑफिस के लिए भेजा, आपको उस शादी विल ऑफ गॉड में करेगा, आपको सब कुछ परमेश्वर करेगा। आपको एडमिशन जिसने दिलवाया विल ऑफ गॉड में है, आपको तरक्की हो जाएगा। प्रभु की इच्छा में है तो, नहीं तो वो सेम एडमिशन, वो सेम स्कूल आपके लिए खराब हो सकता है। अब रो रो के परमेश्वर से प्रभु ये करे, ये करे, ये करे, ये करे। कुछ होता है परमिसिबल विल, कुछ होता है परफेक्ट विल। क्या होता है? Perfect will. आपने अपना बेटी आके बोला पापा मेरे को गाड़ी दे दो, आज मेरे को जाना है, जाना है। पापा ने बोला नहीं तेरे को आज ड्राइव नहीं करना, लाइसेंस है। पापा बोलते अरे रात तो तेरे को ड्राइव नहीं करना। फिर वो पीछे पड़ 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 के आपसे ले लिया, गाड़ी लेके चला के जाके ठोक दिया। उसको बेस्ट क्या था? परफेक्ट विल जो पापा का था उस दिन घर पे बैठना था, बट उसने आज अपनी पापा को टाइट कर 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 करके चल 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 चल। आपकी घर किस पे आप बनाना चाहते हो? चट्टान क्या है? प्रभु का विल है, विल ऑफ गॉड चट्टान है। आप सिंपल सी बात बताओ, कोई रेत पे घर बनाएगा? कोई भी नहीं बनाएगा ना। तो उसका मतलब इधर परमेश्वर समझाना क्या चाहता हूं, विल ऑफ गॉड, अगर मेरी इच्छा है तो आशीष पाएंगे, नहीं है तो आशीष नहीं पाएंगे, तो अनुग्रह नहीं पाएंगे, दैट्स इट।
आपको विल ऑफ गॉड में होना चाहिए। विल ऑफ गॉड में तो आप गाएँगे तो आपको तरक्की मिलेगा। विल ऑफ गॉड में है आप प्रचार करेंगे, परमेश्वर आपके कार्यों को बढ़ाएँगे। विल ऑफ गॉड में है आप जॉब करेंगे, उसमें तरक्की आएँगे। विल ऑफ गॉड में है आप जो करेंगे, परमेश्वर हाथों में आशीष देंगे। प्रभु के विल में होना चाहिए। परमेश्वर के किसमें होना चाहिए? उस, उस इच्छा में होना चाहिए, तभी आप आशीष पाएँगे, तरक्की पाएँगे। नहीं है वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। मैंने क्या बोला शुरू होने के टाइम में, इस साल आप बड़े कार्य कुछ करेंगे, कुछ नहीं कर पाएँगे। आप करेंगे? कॉन्फिडेंस नहीं है शुरू जैसे। हाँ, यस, आप विल ऑफ गॉड में है, बहुत सारे लोग हैं, आप जो काम कर रहे हैं परफेक्ट है, विल ऑफ गॉड में इस रास्ते में चलते रहो बस। कुछ लोग है नहीं, आपको ढूंढना है, करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है। और विल ऑफ गॉड में आपको आइडेंटिफाई कैसे होगा? आज आप बपतिस्मा नहीं लिया, इस हफ्ते प्लान करो बपतिस्मा लेना। पवित्रताई में रहो। किसमें रहो? पवित्रताई में, आँखों में, सोचों में, विचारों में। परमेश्वर गंदा जगह में नहीं। आप, आप कहीं जाते हो खाना खाने के लिए, पूरा टेबल गंदा है, पहले जिसने खा के गया वो गंदा पड़ा हुआ है, आप बैठोगे उस टेबल में, आप क्या बोलोगे? भाई साहब जरा, परमेश्वर आप उम्मीद रखते हो आपकी लाइफ व्यभिचार से, दारू से, चोरी से, गॉसिप से, गाली से, उल्टा सीधा काम से भरा हुआ प्रभु आके बैठ के आपको विल ऑफ गॉड समझाओ, आपको उधर जाके अपना प्लान बता दो, अच्छा ये गंदा टेबल है बस मैं बस तू कर ले। नहीं, पवित्रताई में रहना बहुत जरूरी है। Too much Facebook, YouTube, social media, Facebook, Instagram, ये आपको खराब ही कर देगा। टू मच आप इस्तेमाल करो परमेश्वर के काम के लिए। कभी कभार आपको इससे भी फास्टिंग लेना चाहिए, आप जानते हैं मैं कभी कभार लेता हूँ, दो महीने में फेसबुक डिलीट करता हूँ अपनी मोबाइल से। मैं बोलता हूँ मैं फेसबुक में है नहीं, मैं टीम को भी बताता हूँ ध्यान रख लेना मेरी पेज और सब चीज़ ध्यान रखना, मैं, मैं हूँ नहीं। Wife को भी बोलता हूँ अच्छा ये दिखा मेरे को कुछ इन्फॉर्मेशन दिख रहा है, मैं दो महीने कभी इस्तेमाल नहीं करता। आपको कभी कभार ये भी चाहिए, अच्छा मैं मूवी नहीं देखूँगा, मैं गंदे गाने नहीं सुनूँगा, बहुत पसंद है मूवी के गाने, आपको उधर से भी फ्री होना चाहिए। परमेश्वर आपकी इमेज से बात करें, आप आँख बंद करके क्या दिखता है? कल रात बस इमरान हाशमी ने कितना बढ़िया किस दिया उसको, मैं भी आज ट्राई करूँगा गर्लफ्रेंड के साथ ऐसे वाला। आप आँख बंद कर रहे परमेश्वर से प्रार्थना करने के लिए, आपकी दिमाग में भरा हुआ इमेजेस, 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 आशिकी की गाना भरा हुआ है, वो ओरिजिनल आशिकी तो नहीं आ रहा, नकली वाला आ रहा है जो ओयो तक लेके जाएगा तेरे को, बस उसका आशिकी उधर खत्म हो जाएगा जिस दिन ओरिजिनल आशिकी जब आएगा Jesus क्राइस्ट, उसके लिए, उसके लिए एटमॉस्फेयर भी चाहिए, गंदा जगह में वो आके नहीं बैठेगा।
होलीनेस चाहिए, फिर परमेश्वर के साथ टाइम स्पेंड करना है। आपने क्या करना है? टाइम स्पेंड नहीं करेंगे तो क्या होगा? आप बात ही नहीं करेंगे ना परमेश्वर आपके साथ। फिर पर, और आपके मैन ऑफ गॉड के द्वारा भी परमेश्वर बात कर सकते हैं। बहुत बार मेरी लाइफ में जब मैं कंफ्यूज था, जब इधर मूव करने के लिए मैं कंफ्यूज था, टू मच कंफ्यूज था मैं, टू मच। बट उस हफ्त, उस हफ्त, उस महीनों में मेरे स्पिरिचुअल फादर ने मुझे 3 बार पर्सनली मिला। और लास्ट टाइम मैंने बोला मैं एक छोटा जगह मूव कर रहा हूं, उन्होंने कुर्सी से उठ गया, नहीं, नहीं, नहीं करना। मैं और क्या, मैं परमेश्वर बोला नहीं प्रभु मेरे को कंफ्यूजन है अभी भी। अरे मेरे स्पिरिचुअल फादर ने जब मैंने बोला एक छोटा जगह मैंने फाइनल किया, वो कुर्सी से उठ के बोला नहीं नहीं करना, बस वो मेरा लास्ट था, बस हो गया जी, अब मैं आंख बंद करके जा रहा हूं जो नया जगह में। That's it. Man of God के द्वारा बात कर सकते हैं। जो मुझे 6 महीना साल भर कभी नहीं मिलता, उस जब मैं कंफ्यूज था मैंने परमेश्वर से बोला प्रभु मैं कंफ्यूज हूं, मेरे चारों तरह से वॉइसेस आ रहे हैं, Wife बोलता है, अम, लीडर्स कुछ बोलता है, वो एडवाइजर कुछ बोलता है, मेरा लॉजिक कुछ और बोलता है, मेरी अंडरस्टैंडिंग कुछ और बोलता है, मैं बहुत कंफ्यूज हूं परमेश्वर कल। और मेरे स्पिरिचुअल फादर ने बोला मूव करना है, बट मैं जगह में कंफ्यूज हूं। वो प्रभु ने मेरे ऊपर दया दिखाया, जो 6 महीने में साल भर में मिलता नहीं है, वो उन महीनों में मेरे को 3 बार पर्सनल मिला। वही सेम चीज बोला नहीं करना, नहीं करना, नहीं करना। आपके मैन ऑफ गॉड की वर्ड्स मुंह से निकलते हैं, आपके लिए डायरेक्शंस दे सकता है। अच्छा ये डायरेक्शन, और आप जब प्रचार सुनते हो वो भी आपको डायरेक्शंस दे सकते हैं। आप जानते हो प्रचार सुनते हो, आप दिन में कितनी घंटे प्रचार सुनते हो? 2 घंटे? कितने बंदे हैं 2 घंटे दिन में आप प्रचार सुनते हो? मेरा क-, 6-7 घंटे प्लस होता है, क्योंकि मेरा सेल का मैं गाड़ी में होता हूँ, जो मेरे साथ कहीं दूर ट्रैवल कर रहे हैं उनसे पूछना, मैं सोता हूँ बैठता हूँ, प्रचार ही चलता है मोबाइल में, फोन गाड़ी में, कुछ नहीं, प्रचार सोते सोते प्रचार प्रचार प्रचार। मेरे को प्रचार जो मैंने स्पिरिचुअल फादर का मैंने प्रचार इतने सुना, अ, एक चीज मुझे समझ ही नहीं आया था, मैंने अभी रिसेंटली समझ आया। मेरा ऐसा नेचर है, कोई चीज मुझे अच्छा कहीं भी लगे कोई मिनिस्ट्री में, मैं उठा के हमारी इधर अप्लाई करता था। मेरा पहले के नेचर था, अच्छी चीज हम चाहता ना हो जाए, हमारे पास भी हो जाए। तो मैंने अभी बीच में एक प्रचार सुना, उसमें लिखा है, उसमें समझाया, अ, किसी को, किसी को सुबह गर्म पानी सूट करता है, बट किसी को नहीं करता। प्रचार के बीच में कुछ और चीज समझा रहा है, किसी को गर्म पानी नींबू में सूट करता है, किसी को गर्म पानी, अ, शहद डाल के सूट करता है, किसी को नहीं करता। मेरे को उसी टाइम क्लिक हो गया, उसका मतलब कोई स्ट्रैटेजी किसी और की लाइफ में चल रहा है, मेरी लाइफ में जरूरी नहीं चले। मेरे को क्या समझ आ गया, क्लिक क्या हो गया उसी टाइम, बोलते ना आइडिया हो गया, बत्ती लग गया, बोलते बत्ती लगे मेरी दिमाग के अंदर बत्ती। मैंने प्रचार बहुत बार सुना वो प्रचार, मैं 4-5 बार सुनता हूं प्रचार, मैं बहुत सुनता हूं, और बत्ती क्या लग गया, उसका मतलब हरीश तेरे को हर चीज सूट नहीं करेगा, तेरे को समझना है, प्रार्थना करना है, फिर तेरे को इंप्लीमेंट करना है। कुछ स्ट्रेटजी जो सबके लिए तेरे लिए नहीं हो सकता।
वो कैसे, वो डायरेक्शन कैसे परमेश्वर ने कैसे दिया मुझे? Through my man of God, मेरी परमेश्वर के दास के द्वारा दिया। हम गाड़ी में बैठते सोचते हैं आज नेट नहीं मिलेगा जी, प्राइम वीडियो में चार वीडियो डाउनलोड करके जाएंगे, चार घंटे जाना है, नेट होगा नहीं तो भी डाउनलोड करके रखेंगे। सबसे भीख मांग के प्राइम वीडियो के नेटफ्लिक्स का सबके पासवर्ड ले रखा है, है ना, खुद तो खरीदा नहीं, किसने दिया तो दे दे यार पासवर्ड जरा। उसके बाद हमारी टारगेट है आज दस मूवी खत्म करना है। कैसे परमेश्वर बात करेंगे आपसे? घर जाते सास बहू सीरियल चलता है, पता नहीं मानसा का, मानसा का शादी शर्मा जी के साथ हुआ, भाटी जी के साथ हुआ, उसकी दूसरी शादी से जो बच्चा हुआ था पहले वाला Husband को पता चला, इसको पता चल गया ये घर से निकलने का टाइम उसकी पुराने सेटिंग आने वाला है। हम टेंशन में है सुबह से, सीरियल का क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। पवित्रता में हो तब भी यहां परमेश्वर आपसे बात करेंगे। किसमें? Will of God में होना चाहिए आपको। थ्रू मैन ऑफ गॉड परमेश्वर आपसे बात कर सकते हैं, through your man of God. Man of God भी हमारे पास तो अलग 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 है, है ना। बीच में दो महीने जाएंगे Temple of The Most High God Church, फिर बीच में हम जाएंगे यूपी में चलते हैं चाचा जी वाला Church में, उधर से उस मैन ऑफ गॉड से भी सुन लिया, इधर से भी सुन लिया, उधर से भी सुन लिया, हर जगह से सुनते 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 कुछ भी नहीं समझ आ रहा, हर खिचड़ी बन गया हमारी लाइफ। और हम सोचते हैं छह महीने में एक Church में चक्कर लगा दिया कहीं दूर में, फरीदाबाद वाले जाते यूपी में, यूपी वाले जाते जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर वाले जाते Delhi में, और हमें स्पिरिचुअल टूरिज्म फील हो गया। हाँ जी मैंने थोड़ा दो चार दिन लगा के एक जगह Church में आके विजिट करके आ गया। वो नहीं है, आपको कंटिन्यूअसली इम्प्लेंट होना चाहिए, तभी जाके आप कुछ कर सकते हैं परमेश्वर के लिए। नहीं तो आपको लोग कंफ्यूज करेगा, लोग आपको कंफ्यूज करा देगा। आएंगे अपने पैरों में, विल ऑफ गॉड आज मांगो परमेश्वर से। Healing और डिलीवरेंस प्रेयर में जाने के पहले विल ऑफ गॉड. पिछली संडे मेरे पास साढ़े चार बजे किसी का फोन आया। क्या बोल रहा हूं मैं? पिछली संडे साढ़े चार बजे किसी का फोन आया। मैंने बोला आ, आपका काम हो गया, डेढ़ बजे तक पहुंच गया होगा ना, एक बजे तक काम। बोलते नहीं नहीं क्या हो गया? बोलते आपने जो लोकेशन दिया मेरे को सौ किलोमीटर तक रास्ता नहीं पता था, बट जब रास्ते के लिए सौ किलोमीटर था, एक डेढ़ घंटा मेरे को पता, मेरे को पता है, मैंने मोबाइल वो नेविगेशन ऑफ किया, मैंने गाड़ी चलाते चलाते ढाई सौ किलोमीटर आगे चला गया, मेरे को पता ही नहीं चला। ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है ना कभी कभार, आदमी हो जाता है। हम रास्ते में पता है जी, पता है, पता पता है। बोल दे मैं फिर वापस आ गया, ढाई सौ मतलब सौ किलोमीटर जाना था, डेढ़ सौ चला गया एक्स्ट्रा, ढाई सौ टोटल हो गए। बोलते फिर वापस आ गया, तीन सौ किलोमीटर एक्स्ट्रा चला के जब पांच बजे पहुंचा, सब फंक्शन फंक्शन ओवर था, था। मैंने बोला कोई बात नहीं, अगली बार ध्यान रखेंगे। उस बंदे ने पेट्रोल खर्च किया, खर्च किया, निकला घर से, निकला, काम हुआ। विल ऑफ गॉड में नहीं था, उसका नेविगेशन गलत था। हम भी बीच बीच में कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, ओवर कॉन्फिडेंट। मेरे को पता है जी, मेरे को हो जाएगा जी काम, मेरे को सब कुछ आता है।
नेविगेशन जल्दी ऑफ। Church में चार साल आ गया, दो साल आ गया, पता है जी, अब सब पता है। अब आदम से लेके बतशेबा तक पूछो, मेरे को पता है सब कुछ, मैं प्रीचिंग में एक्सपर्ट हूँ। <laughs> विल ऑफ गॉड, आज जब आराधना चलने के टाइम परमेश्वर बोलते प्रभु विल ऑफ गॉड में मैं चलना चाहता हूँ। और मैं आपसे गुड न्यूज ये देना चाहता हूँ, अगर आपकी लाइफ, अगर आप गूगल मैप्स यूज करते हैं, आपको पता है रास्ता गलत हो गया तो भी एक रीराउटिंग होती है, याद पता ना आपको? हाँ, चार घंटे का रास्ता कभी सात हो जाता है, बट रीराउट होती है। आपकी लाइफ भी रीराउट कर सकते हैं परमेश्वर, अगर आप गलत रास्ते पे। तो आज मांगो परमेश्वर, ये भी मांगो परमेश्वर मैं क्या फाइनेंशियली दस परसेंट देने के लिए बुलाया गया, क्या मैं Church में संडे संडे आने के लिए बुलाया गया, क्या मैं सेवा संडे बस दो घंटे करने के लिए बुलाया गया? पूछो, आपका हो सकता है सेवा बोलते प्रभु मैं क्या क्या करने के लिए तू मुझे बुलाया गया, मुझे रिवील कर। और मैं कह रहा हूं बहुत लोगों से परमेश्वर बात नहीं करेंगे, बहुत लोगों से करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? पवित्रताई में नहीं है। बट आज दया मांगो, बोलो प्रभु जिस कैलवरी क्रूस में यीशु मसीह मेरी और आपकी पापों के लिए चढ़ाया गया, और उस लहू को मांगो, बोल दो अपने आप को शुद्ध करो, अब तक का पाप वो माफ करेंगे और आपको शुद्ध करेंगे और आपको नए जीवन बनाएंगे। पहले पवित्रता ही मांगो, हॉलीनेस मांगो, फिर वो आपसे बात कर पाए, आपकी लाइफ में काम कर पाए। Jesus क्राइस्ट जैसे बात करने वाला कोई नहीं है, वो इतनी बात करता है, जब आप उससे मांगेंगे वो आपको रिवील करेगा। आज विल ऑफ गॉड, हर कंफ्यूजन दूर हो जाए। मैं जानता हूं बहुत सारे लोग आज कंफ्यूज्ड के साथ एंटर हुआ, बट परमेश्वर आपसे ये कहना चाहता हूं, जो ट्रैक में तू है सही ट्रैक है, है बहुत सारे लोग आप सही ट्रैक में, आपको प्रभु उस कार्य के लिए बुलाया गया। बट आज परमेश्वर को जब आराधना चलने के टाइम हाथों को उठाते हुआ, विल ऑफ गॉड, प्रभु तेरी विल जो मैं तेरी इच्छा में है मुझे रिवील कर और मुझे इस रास्ते में बना के रखा, मैं इस रास्ते पे खराब ना हो जाए। बहुत खत्म हो जाता है और टेस्टिंग आएगा आपकी लाइफ में, क्या आएंगे? आंधी, उसने चट्टान पे बनाया उसको भी तूफान फेस करना पड़ा ना, और जिसने रेत पे बनाया उसकी लाइफ में भी तूफान आया है ना। बट एक सस्टेन हुआ, दूसरा मर गया। एक तरक्की में पा लिया, दूसरा मर गया। बोले परमेश्वर तूफान आए, आंधी आए, गोल्ड खरीद लिया किसी ने, किसी ने लोहा खरीद लिया, दोनों जब आग से डाले जाएंगे पता होगा। तो हम पेंट खरीद के इस लोहे के बाहर भी तो गोल्डन कलर का पेंट लगा सकते हैं ना। ये जो स्टार है ये भी गोल्ड लग रहा है ना, गोल्डन कलर। आग में डालो तब पता चलेगा स्टार है, स्टूर है, पेपर है, क्या है, गोल्ड है। बट जो ओरिजिनल जो गोल्ड डाला गया था उसके कलर क्या होगा? गोल्ड ही होगा। जब डाला नहीं जाएंगे कैसे पता चलेगा गोल्ड था या पित्तल था या नकली था। आपको जब ट्रायल्स आएंगे, इश्यूज आएंगे, परेशान, किसी को बीमारी के द्वारा, परेशानी के द्वारा, ट्रबल के द्वारा, आपका रियल नजर आए परमेश्वर का, हाँ है भाई ये, ये असली चीज है, तब परमेश्वर बड़ा कार्य कर सकता है। आज बोलो परमेश्वर मुझे डीपली बात कर, तेरे विल को मैं जो हूं और आगे लेके चल पाऊं परमेश्वर। मेरे ऊपर दया कर, मेरे ऊपर सामत कर परमेश्वर। एक आराधना गीत गाओ, बोलते परमेश्वर रिवील कर तेरी और विल, ग्रेटर विल. और आपकी लाइफ अभी स्टैग्नेंट है कुछ टाइम से, बोलते परमेश्वर ये स्टैग्नेंसी तू क्यों लेके आया, तेरी इच्छा है या मेरी गलती है? कुछ टाइम लाइफ नॉर्मल ड्राई, कुछ नहीं हो रहा, कभी वो प्रभु का प्लान है, कभी वो आपकी गलती है। आज गलतियों को सुधारो और भारी नंबरों में आपके सामने परमेश्वर आपकी गलतियों को गिनवाने वाला है। अभी आपको दिखाएगा, बताएगा ये तेरी गलती है, ये तेरी गलती है, ये तेरी गलती है। मेरे ऊपर दया कर, मेरे परिवार के ऊपर दया कर पिता परमेश्वर, रिवील करा।